बहुत मैत्पुन विशे पर बोलने का उसर दिया मैं आज भासा का मामलाई चल रहा है शेलंडर जी ने बोजपूरी का उठाया मैं ये कहना चाहता हूँ मेरा भी विशे राजस्तानी भासा को माने टाकों ले करके है और मंत्री जी बैटे में ये बताना चाहता हूँ कि मंत्राले में 30-35 परस्ताव पैंडिंग थे तो एक शीता कांत महापात्रा की अध्यक्स्ता में एक समिती बनाई और उस समिती ने जितने पैंडिंग प्रपोजल थे उसका अध्यन करके ये बताया कि श्रफ, राजस्थानी और भोजपुरी दो ऐसी भासाएं हैं जो मानिता की पातरता रखती है और उसके बाद 2006 में इसी हाउस में ग्रे राज्य मंत्रे नाश्वाशन दिया कि हम इसी सत्र में भोजपुरी और राजस्थानी को मानिता के लिए प्रस्ताव ले आएंगे, बिल ले आएंगे मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत सरकार ने राइट टू एजुकेशन भी पास किया और उसकी धारा गुंतिस दो एप में लिखा कि प्रात्मिक सिक्षा मात्र भासा में दी जानी चाहिए अब मैं आपके माधियम से सरकार से पूछना जाता हूँ कि हमारे राज़स्तान में प्रात्मिक सिक्षा में किस भासा में देवे आपने राइट टू एजुकेशन पास किया और जो मानिता प्रात्र पात्रता रखने वाली भासा हैं उनको समिधान की आठवी सुसी में समलित नहीं किया और हम कोई छोटे-मोटे परदेश से नहीं आ रहे हैं मैं राज़स्तान से आ रहा हूँ और इस देश का सबसे बड़ा परदेश है जोकरभी गली और दस करोड लोग मानियवर राज़स्तानी बोलते हैं तस करोड आप पूछते होंगे कैसे बोलते होंगे छै करोड तो हम राज़स्तान में हैं एक करोड हम बेंगौल और सेवन सिस्टर में हैं एक करोड हम सेस भारत में हैं ने ने एक करोड हम विदेश में हैं जहां अमेरिका ने दिया मानिता मैं यह करना चाहरा हूँ और एक करोण हम पाकिस्तार में जो राजस्तानी भासा बोलते हैं मैं यह विशे अभी इसलिए लाया हूँ कि 24 जून 2011 को अमेरिका के राष्टपती ने वाइट हाउस के प्रेजिडेंशियल अपॉइंटमेंट की प अब यह आठव्यन सुची में सम्मित नहीं कर रहें किस तरह का याप जब मैं बात करता हूं पिंडरो बोक्स कुछ आएगा मैं कहूं आपने समीति क्यों बनाई सीता कांत महारपात्रे और उस महारपात्रे ने यही का कि दो भासा हैं जो भोजबुली और राजस्तानी यह मानिता के लिए पातरता रखती हैं तो फिर इसमें मानिता देने में दिक्तखा आ रही हैं तो यह विशेर कूंकि महत्वपूर है सिरी हंसराज गंगाराम अहीर इसलिए इसलिए राजस्तानी भासा को मानिता दिलाए जिससे दस करोड़ दोख स्वाविमान से जी सकें और राजस्तानी भासा भी अपना वो समान बात रात कर सकें जिस भासा जिस के लिए वहांदार दने बात